दोस्तों मोबाइल में गेमिंग खेलने का चलन जो है वो काफी समय से चला आ रहा है वहीं इस समय के सबसे पॉपलर मोबाइल गेम पब जी की लोग प्रियता का कोई तोड दिखाई नहीं दे रहा है इसी को देखते हुए स्मार्टफोन बनाने वाली कंपनी भी परफॉर्मेंस ओर्येंटेड हेट सेट लार्ज कर रही है इसका मतलब है कि आपको इस गेम के लिए फ्लेक्सिट फोन खेलने के जरूरत नहीं है अब आपको स्मार्टफोन पर 30,000 रुपए खर्च करने की जरूरत नहीं है मार्केट में 15,000 रुपए से कम क्यूमत में ऐसे हटसरत मजूद है जो काफी शानदार है तो आज की इस वीडियो में हम इसी वारे में बात करने वाले हैं तो यह सबसे पहला फोन है वो है सेमसंग का गैलक्सी एम 30 चार जीव रियम और चॉट जीवी इंटरनल स्टोरेज की कीमत जो है वो है 14,990 रुपए आप लो मेडियम ग्रैफिक्स को सेट करके आसानी से इस मोबाल में पबजी खेल सकते हैं दिबाइस की इस प्रिप्सिश्किन की बात करें तो इसमें आपको 6.4 इंच की फुल एज़ी प्लस सूपर एमोल्ड डिस्पिले बन पैंट एक गिगाहट्स क्लॉक स्पीड वाले कॉटेक्स ए 73 और 1.6 गिगाहट्स कॉल कोड़ स्पीड वाले कॉंटेक्ट ए 53 के साथ एक्स नॉस साथ नौस सो चार्ट चिपसेट मौजूद है अब जो दूसरा फोन है वह रेड्मी का नोट 7 प्रो शामी ने हाली में रेड्मी नोट 7 प्रो को लांच किया था इस फोन के चारज़ी औ प्रोसेस के साथ 11 अनम तक्नीक पर बना कॉलकॉम का श्नेपड़गन 675 चिपसेट दिया गया है वहीं ग्राफ्यूस के लिए इस फोन में एंडरोना 612 जीपीओ कंपनी में व्वजूद है कंपनी ने गेमिंग के लिए इस फोन में एक अलग कूलिंग सिस्टम दिया है और 12NM MediaTek Helio P70 प्रोसेसर भी दिया गया है वहीं जो चौता फोन है वो है SS Genphone Max Pro M2 इस डिवाइस के 6GB RAM और 64GB इंटरेल उस्ट्रोज की कीमत है वो है 13,999 रुपए अगर बात करें फोन की तो इसमें 6.3 इंच की LCD स्क्रीन में लेगी SS Genphone Max Pro M2 को कॉलकॉम स्नेपड़गन 600 चिप 2.2 GHz ऑक्तो का प्रोसेसर है वहीं गेमिंग के लिए फोन में कूलिंग सिस्टम भी दिया गया है अगर हम बात करें लाश्ट और पांच में फोन की वो है ऑनर का 8X अगर बात करें ऑनर 8X के तो इसकी सुराती कीमत है वो है 14,999 रुपए वहीं इस हैट्सेट में 6.5 इंच क की फॉल एच्डी प्लस डिस्प्ले है जो की गेमिंग के एक्स्पिरेंस को बहतर बनाता है वहीं फोन में ऑक्टाकॉर 710 ट्रोसेसर जिया गया है जिसकी क्वाल कॉम स्पीड 1.7 GHz साथी बहतर ग्राफिक्स के लिए फोन में ए आर्म मालीज जी 55 MP4 GPU भी है डिवाइस में 4 सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूले